हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे ब्लाउज़ का बिल्कुल न्यू डिज़ाइन। बहुत ही simple और आसान डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसे मैं चौंतीस साइज़ में बना रही हूँ। तो आप भी अपने साइज़ के हिसाब से बैक पार्ट को कट कर लीजिए। मेन कपड़ा और अस्तर दोनों की कटिंग आपको कर लेनी है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, शोल्डर हम साढ़े पाँच इंच लिए हैं क्योंकि डीप नेक में डिज़ाइन है। और आर्म होल की लंबाई पौने छः इंच ले लेंगे, यानी छः इंच में दो पॉइंट कम। ब्लाउज का टोटल लंबाई यहाँ पर हम साढ़े चौदह इंच में लिए हैं। सीने का चौथाई भाग साढ़े आठ इंच और दो इंच मार्जिन ले लेंगे। तो देखिए इस तरह से अब हम ऊपर से गले की चौड़ाई ले लेंगे ढाई इंच और गला का लंबाई यहाँ से हम साढ़े ग्यारह इंच में ले रहे हैं। आप चाहें तो लंबाई को कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने साइज़ के हिसाब से। नीचे से गले की चौड़ाई तीन इंच ले लेंगे और देखिए एक बॉक्स रेडी कर लेंगे। बॉक्स को रेडी करने के बाद से देखिए कॉर्नर से एक इंच दो पॉइंट तक एक तीर का निशान बना लेना है और यहाँ पे एक चाप बढ़ा लेना है चौड़ाई को। इस तरह से देखिए अब हल्की हाथों से थोड़ा सा अंदर की साइड मार्क करेंगे और अब हम देखिए आधा इंच बाहर की साइड करते हुए उस लाइन को टच करते हुए इसमें राउंड नेक का शेप दे देंगे। तो इस तरह से अगर आप मार्किंग करके कटिंग कीजिएगा गले का तो फिर आपका गला का शेप बहुत ही अच्छा आएगा। आप देख सकते हैं हम गले को यहाँ से कट कर ले रहे हैं उसी मार्किंग के ऊपर और गला का शेप बहुत ही अच्छा आया है। देखिए इस तरह से भी आपको गले को कट करना है। यहाँ पे पेपर पेस्टिंग लेंगे और डबल फोल्ड करके दोनों का फोल्डेड साइड देखिए आपस में मिला के रखेंगे। गला का बीच का जो कपड़ा निकला है उसको रख के एकदम उसके बराबर से आपको मार्किंग करनी है, थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा या कम नहीं लेना है। देखिए मार्किंग कर लिए हैं हम और मार्किंग करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए इसको यहाँ से कट कर लेंगे। अब एक इंच बाहर की साइड मार्जिन लेते हुए इसको कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से अगर आपके पास अस्तर कम पड़ रहा है तो आप जो बैक पार्ट का गला है ना उसके ऊपर इसको सेट कर लें इस तरह से और प्रेस से इसको पेस्ट कर लें। लेकिन एक चीज का आपको खास ध्यान रखना है कि आपका जो मेन कपड़ा है, साड़ी का पीस है, मोटा होना चाहिए। देखिए नहीं तो फिर पतला रहेगा तो फिर अंदर से जो पेपर पेस्टिंग वाला पार्ट है ना दिखने लगे। अब हम देखिए साड़ी का जो मेन पीस होता है ना उसके सीधे साइड मिला के इसको रखेंगे अस्तर वाले पार्ट को और एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए गले को स्टिच कर लेंगे। एकदम अच्छे से बराबर से पहले आपको सेट कर लेना है अस्तर वाले पार्ट को मेन कपड़े के साथ। और उसके बाद से देखिए सिंपली एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए हम गले को लास्ट तक स्टिच कर लिए हैं। गले को स्टिच करने के बाद से अब हम अंदर का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है मेन कपड़े में का उसको कट करके क्लीन कर लेंगे।
यहाँ से देखिए इसको कट करने के बाद से पूरे गले में छोटा छोटा कट लगाएँगे ताकि जो हमारा गला है आसानी से अंदर के साइड फोल्ड हो जाए। अब हम देखिए अस्तर को बाहर के साइड करते हुए अस्तर के ऊपर एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे देखिए कच्ची सिलाई लगाने के बाद से अब हम अस्तर को अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और ऊपर से इसको अच्छे से फिनिशिंग करते हुए प्रेस लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसके ऊपर प्रेस लगाने के बाद से अब हम इसको उल्टा करेंगे और उल्टा करके अस्तर की ऑल राउंड स्टिचिंग कर लेंगे। यानी अस्तर के पूरे किनारे पर सिलाई लगा करके उसको मेन कपड़े के साथ सेट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए कपड़े को सेट करने के बाद से अब अस्तर के बाहर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है मेन कपड़े में का, उसको आपको कट कर लेना है। और अब हम देखिए बैक का जो टक्स लगाते हैं, पहले टक्स लगा लेंगे। दोनों साइड टक्स लगा लीजिए, जिस तरह से नॉर्मल ब्लाउज में हम लगाते हैं। और टक्स लगाने के बाद से अब हम यहाँ पे दो इंच चौड़ी पट्टी लेंगे, कॉटन की पट्टी है, और कमर पट्टी ज्वाइंट कर लेंगे। आधा इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हैं कमर पट्टी में ऐड करने के लिए, उतना आपको पकड़ के स्टिच कर लेना है। और अब हम इसको अंदर के साइड फोल्ड करते हुए कच्ची सिलाई लगा करके पट्टी को सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, कमर पट्टी हमारा रेडी हो गया है और अब हम बैक पार्ट को साइड में रख देंगे। यहाँ पे देखिए आपको डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी लेनी है, बिल्कुल सीधी पट्टी होनी चाहिए। और इसको डबल फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद से देखिए अब एक छाप कपड़ा मार्जिन में लेते हुए इस पट्टी को हम सिल लेंगे। एकदम सीधा में आपको सिलना है, चौड़ा या पतला नहीं करना है, नहीं तो फिर फिनिशिंग नहीं आएगी पट्टी में। तो देखिए फ्रेंड्स, लास्ट तक हम पट्टी को स्टिच कर लेंगे। और अब देखिए यहाँ पे सुई धागे से इसका कॉर्नर है ना, उसको बांध लेंगे। दो से तीन बार रिपीट करके इसको टक कर लेंगे। और टक करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, सुई को उल्टे साइड से इसके अंदर अच्छे से डालते हुए पलट लेंगे डोरी को। देखिए लास्ट तक हम इसको कर लिए हैं और अब हल्का सा नीचे की साइड से आपको खींचते हुए इसको सीधा कर लेना है। simple जैसे ब्लाउज का डोरी हम पलटते हैं ना, उसी तरह से आपको पलट लेना है, लेकिन इसको थोड़ा सा चौड़ा में आपको सिलना है। अब देखिए इसको सीधा करने के बाद से इसी तरह से दो तीन पट्टी रेडी कर लेंगे और इसके ऊपर प्रेस लगा करके अच्छे से सेट कर लें। और अब हम देखिए डेढ़ डेढ़ इंच के लंबाई में इस पट्टी को कट कर लेंगे। हर एक पट्टी को आपको एकदम बराबर से कट करना है। देखिए जो पीस आप कट कर लिए उसको रख के एकदम उसके बराबर से आपको पूरे पट्टी को कट कर लेना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पट्टी को कट करने के बाद से अब इसको लेंगे और डबल फोल्ड करते हुए नेक के ऊपर आप देख सकते हैं किस तरह से मैं इसे स्टिच कर रही हूँ।
सिंपली उसी तरह से आपको कर लेना है। एक चाप मार्जिन के लिए बाहर की साइड छोड़ना है खुले भाग की तरफ़। और नेक का जिस तरह से सेफ है ना, बिल्कुल नेक के सेफ के हिसाब से आपको इसको घुमाते हुए सेट करना है। आपके गले के बाहर की साइड भी पट्टी नहीं जानी चाहिए और गला का जहाँ तक किनारा है उससे अंदर की साइड भी नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं सेट कर रही हूँ। इसी तरह से देखिए पूरे नेक के ऊपर हम इस पट्टी को सेट कर लेंगे, बीच में एक एक चाप का गैपिंग देते हुए। पट्टी को सेट करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अब यहाँ पे हम स्क्वायर में दो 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 पीस कट कर लेंगे दो कलर में। तो देखिए एक पीस की लंबाई चौड़ाई दो दो इंच है और दूसरी वाले की ढाई ढाई इंच है। तो इस तरह से आपको भी कट कर लेना है। और यहाँ पे देखिए रुई के मदद से हम इसमें थोड़ा सा रुई लेंगे और गुलाई का सेफ देते हुए यहाँ पे हम potli button रेडी करेंगे। तो जो छोटा वाला पीस है ना दो इंच लंबाई चौड़ाई में, उसमें हम हमें पोटली सेट करना है। यहाँ पे देखिए अच्छे से आपको पूरे कपड़े को अंदर की साइड खींचते हुए पहले पोटली में गोलाई दे के दबा लेना है और उसके बाद से आपको धागा लेना है। धागे से दो तीन बार इसमें गोलाई देते हुए इसको इस तरह से बांध लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही इजी तरीके से हमारा पोटली बन गया है और बाकी को आपको इसी तरह से कर लेना है। अब हम बड़े वाले पीस को लेंगे और ट्रायंगल में उसको फोल्ड करेंगे और इसके बिल्कुल बीचों बीच में हमें पोटली को सेट करना है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रही हूँ। इसी तरह से आपको पोटली को सेट कर लेना है। एक पीस हमारा बन गया, दूसरा पीस भी सेम प्रोसेस से रेडी करेंगे। इसको भी ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे और इसके बिल्कुल बीचों बीच में आपको पोटली वाले पार्ट को सेट करना है। यहाँ पे मैं दो पीस आपको रेडी करके दिखा दी हूँ, बाकी पीस को आपको सेम आइडिया से रेडी कर लेना है जितना में आपका गला कवर हो जाए। तो देखिए पूरे पीस को रेडी कर लिए हैं और अब हम देखिए एक एक पीस को लेंगे और जो हम चपटी वाली पट्टी इसके ऊपर स्टिच की है ना, बिल्कुल उसको चिपकाते हुए आपको उस पर चढ़ाना नहीं है, बट जहाँ से वो ख़त्म हुआ है ना, बिल्कुल उसके पास से आपको इस डिजाइन को सेट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह से ना हम पूरे नेक के ऊपर अच्छे से घुमाव देते हुए सेट कर लेंगे। लास्ट तक अब हम आ गए हैं और देखिए पूरा गला हमारा इस डिजाइन वाले पार्ट से कवर हो गया है।
इसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, इसको साइड में कर लेंगे और यहाँ पे मैं डेढ़ इंच चौड़ी उरेबी पट्टी ली हूँ। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, पट्टी को आपको उरेबी में लेना है और दोनों साइड से फोल्ड करते हुए बिल्कुल बीचों बीच में आपको एक कच्ची सिलाई लगा लेनी है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं दोनों साइड से बस आपको बराबर बराबर से कपड़े को एक दूसरे के ऊपर चढ़ा करके बीच में सिलना है। इसी तरह से पूरे पट्टी को सिल लेंगे। पट्टी आपको इतनी लंबी लेनी है जितने में आपका गला कवर हो जाए। और अब हम देखिए यहाँ पे रख करके सबसे पहले जो चपटी पट्टी लगाए ना, उस साइड से आपको कितना पट्टी दिखाना है उसके हिसाब से आपको इसको सेट कर लेना है। एकदम अच्छे से मिलाते हुए आपको इस पट्टी को सेट करना है। तो एक साइड से तो हम सिलाई लगा लिए हैं फ्रेंड्स, अब आपको दूसरे साइड से भी सिलाई लगा करके इसको हम सेट कर लेंगे। इस तरह से आपको इस पट्टी को सेट करना है कि दोनों डिजाइन वाला पार्ट का जो उभरा हुआ भाग के बीच में जो है ना, उसको आपको कवर कर लेना है इस पट्टी से। अब देखिए दूसरे साइड भी आपको एकदम अच्छे से पोटली के ऊपर थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो रहा होगा सिलाई चलाने में, पर आपको बिल्कुल आसानी से एकदम आराम आराम से आपको सिलाई लगा लेनी है दूसरे साइड। पोटली को आप उंगली से दबा दीजिए कि ताकि वो नीचे के साइड दब जाए, नहीं तो फिर नहीं दबेगा तो आपका जो सिलाई वाला चाप है ना उस पर रुक जाएगा। तो इस तरह से देखिए लास्ट तक हम इस पट्टी को भी दूसरे साइड का भी हम सिलाई लगा लिए हैं। और अब हम देखिए यहाँ पे लेस लेंगे और इस पट्टी के बिल्कुल बीचों बीच में इस लेस को हम अटैच करेंगे। लेस आपको यहाँ पे जो भी लगाना है ना, ज़्यादा चौड़ा लेस नहीं लगाना है, आपको मीडियम साइज का लेस यूज करना है जो भी आपके ब्लाउज से मैच करता हो। देखिए लेस को लगाने के बाद से अब हम यहाँ पे फिर से डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी लेंगे और उस पट्टी को देखिए इसी तरह से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद से देखिए पट्टी का जो उभरा हुआ भाग है ना, वो उसको अंदर की साइड कर लेंगे और जितना पाइपिंग के बराबर हम बाहर के साइड फोल्ड किए थे, बस पाइपिंग के बराबर आपको दिखाते जाना है और इस पट्टी को नीचे के साइड सिल लेना है। क्योंकि यहाँ पे नीचे की साइड पाइपिंग कितने लोगों को बनाने में प्रॉब्लम होता है, इसलिए मैं आपको इस पट्टी को सेट करना बताई हूँ। अब हम जो ब्लाउज में डोरी लगाते हैं ना, उसको लेंगे और उस डोरी को हम सुई धागे की मदद से पहले टक कर लेंगे। और टक करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए जो हम लूप बनाए हैं, इस लूप के अंदर आपको सुई को उल्टे साइड से सुई को अच्छे से निकालते जाना है। ऑटोमेटिक के जो डोरी वाला पार्ट है ना, पूरे लूप के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं छोटी वाली सुई यूज कर रही हूँ, बट आप अगर आपके पास बड़ा वाला सुई हो उससे आप कीजिएगा तो बहुत जल्दी हो जाएगा।
देखिए, आप देख सकते हैं किस तरह से पूरे लूप के अंदर मैं सुई को उल्टे साइड से निकालते जा रही हूँ और इसी तरह से आपको पूरे लूप के अंदर इसको डाल लेना है। और अब हम ऊपर की साइड खींचने के बाद से पहले आपको गले को फिनिशिंग कर लेना है चारों तरफ़ से। और दोनों साइड से जो एक्स्ट्रा पार्ट है ना डोरी का, उसको कट कर लीजिए। कट करने के बाद से इसको उल्टे साइड दबा करके दोनों साइड से देखिए, इस तरह से उल्टे साइड दबा के हम इसको स्टिच करेंगे। और इसको स्टिच करने के बाद से देखिए दूसरी साइड भी आपको इसको कर लेना है। अब हम यहाँ पे चार कोर कपड़ा लेंगे, ट्रायंगल में उसको फोल्ड करेंगे और इस तरह से हल्का सा गोलाई देते हुए ना इसको कट कर लेंगे। लटकन बनाने के लिए देखिए फ्रेंड्स, दो पीस यहाँ पर हमारा रेडी हो गया है। और कॉटन वाले कपड़े के ऊपर आपको इसको कट करना है। यहाँ पे मेन कपड़े के सीधे साइड इसको रखेंगे और सिल के पलट लेंगे। अब एकदम इसके बराबर से आपको कपड़े को छांट के निकाल लेना है और नीचे की साइड छोटा छोटा कट लगा देना है। कट लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए इसको हम अंदर के साइड पलट लेंगे। पलट करके पूरे किनारे पर आपको सिलाई लगा करके पहले पट्टी को सेट कर लेना है। और उसके बाद से यहाँ पे देखिए कंट्रास्ट कलर का हम पट्टी ले लेंगे। दोनों पीस को पहले आपको रेडी कर लेना है। और यहाँ पे रेड कलर का मैं ली हूँ कंट्रास्ट कलर, इसको डबल फोल्ड करके मैंने पहले सिल लिया है। डबल फोल्ड में इसकी लम चौड़ाई आपको एक इंच दो पॉइंट ले लेनी है और इसको इस तरह से प्लेट बना बना करके सेट कर लेना है। ढाई इंच चौड़ी आप पट्टी लीजिएगा ना तो उसको डबल फोल्ड कीजिएगा तो आपका आराम से सेट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए हर एक प्लेट के ऊपर हम पोटली रख के स्टिच कर रहे हैं क्योंकि ब्लाउज के डिजाइन में भी हमारा पोटली है और लटकन में भी लग जाएगा तो एकदम ब्लाउज के मैचिंग से हमारा ब्यूटीफुल लटकन बन जाएगा। अब हम देखिए जो टेंगल वाला पीस रेडी किए थे उसको इसके ऊपर रखना है और जो इसका मार्जिन वाला पार्ट है ना उसको बस ढक के कवर कर लेना है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा एक पीस रेडी हो गया और इसको डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे तिरछे, जिस तरह से नॉर्मल लटकन करते हैं। एक सिर्फ एक्स्ट्रा पार्ट को छांट लेंगे और छांटने के बाद से आपको देखिए दोनों लटकन एक तरह से रेडी हो गया है। और अब हम ब्लाउज के तीन इंच नीचे की साइड लटकन को, सॉरी डोरी को टक करेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स डोरी टक करने के बाद से हमारा डिजाइन कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें। और इससे भी अच्छा सा वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, जाके एक बार चैनल जरूर चेक कीजिए और बाकी सारी वीडियो को भी देखिए। फाइनल लुक आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा आया है और बहुत ही कम टाइम में।